बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा होटवार Ranchi के जेलर नसीम खान ने जेल से ED के गवाहों और अफसरों के खिलाफ साजिश रची। और देखिए, साजिश के सिलसिले में अपना बयान दर्ज कराया गया और आज जेल अधीक्षक हामिद अख्तर का बयान दर्ज किया जाएगा। ED का समन मिलने पर जेलर नसीम खान निर्धारित समय पर ही स्थित ED के क्षेत्रीय कार्यालय पहुंचे और ED के अधिकारियों ने उन पहले उनसे परिवार और निजी संपत्ति का ब्यौरा मांगा। साथ ही सभी पारिवारिक सदस्यों की आमदनी और उनके स्रोतों की जानकारी ली। उसके बाद मनी लॉन्ड्रिंग के गवाहों को जेल से मिल रही सुविधाओं के बारे में भी उनसे पूछताछ की गई। वहीं ED के गवाहों और अफसरों के खिलाफ जेल में रची गई साजिश के बारे में भी पूछताछ की गई है। जेलर ने सभी बिंदुओं पर अपना बयान दर्ज कराया। बयान दर्ज करने के बाद उन्हें घर भेज दिया गया। साथ ही भविष्य में पूछताछ के लिए ED ऑफिस बुलाए जाने पर हाजिर होने का निर्देश दिया गया। उल्लेखनीय है कि ED की टीम ने तीन नवंबर को बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा में छापा मारा था। छापेमारी के दौरान ED के गवाहों और अफसरों के खिलाफ साजिश रचने से जुड़े सबूत मिलने के बाद पूछताछ के लिए हेड क्लर्क, जेलर और अधीक्षक को समन भेजा गया था। और इसी खबर पर न्यूज रूम से हमारे साथ संवाददाता Ranchi से दीपक जुड़ रहे हैं। दीपक, देखिए ये पूरा मामला हमने देखा किस तरीके से जेल अधिकारियों को समन जारी किया गया और एक के बाद इनसे पूछताछ हो रही है। इसके पहले हमने देखा कि हेड क्लर्क से पूछताछ हुई और उसके बाद जेलर से पूछताछ हुई और अब जेल अधीक्षक हामिद अख्तर की बारी है, उनसे आज अहम पूछताछ होनी है और इसके बाद इन तीनों के बयानों को मिलाकर देखा जाएगा कि क्या जो उन पर आरोप लग रहे हैं वो सत्य है या असत्य है।
जी बिल्कुल, देखिए ED के खिलाफ साजिश रचने और साजिश में सहयोग करने के मामले को लेकर के जो ED की जो कार्रवाई शुरू हुई है और लगातार कार्रवाई चल रही है। होटवार जेल के अधीक्षक, होटवार जेल के क्लर्क और जेलर को समन जारी किया गया था और पहला समन के मुताबिक सात नवंबर को होटवार जेल के क्लर्क मोहम्मद दानिश से ED दफ्तर पहुंचे थे और लगभग 10 घंटों तक उनसे ED ने पूछताछ की है। और उसके बाद कल आठ नवंबर को होटवार जेल के जेलर नसीम खान ED दफ्तर पहुंचे थे और उनसे भी लगभग 10 घंटों तक पूछताछ हुई है। इन दोनों के पूछताछ के बाद आज जो है होटवार जेल के अधीक्षक हामिद अख्तर से ED पूछताछ करेगी। तो अब ये तमाम जो पूछताछ हो रही है, चूँकि जिस तरीका से ED के खिलाफ जो होटवार जेल में साजिश रची जा रही थी और उसी साजिश में ये तमाम लोग जो है वो सहयोग करने का इन लोगों पे कहीं ना कहीं एलिगेशन लगता हुआ दिखाई दे रहा है। चूँकि होटवार जेल में जो भी बंदी होते हैं वो जेल मैनुअल के तहत होते हैं और किसी भी तरह की वहाँ पे कोई गतिविधियाँ नहीं होती है। बावजूद इसके वहाँ पे तमाम जो मनी लॉन्ड्रिंग मामले के आरोपी प्रेम प्रकाश की बात करें, अमित अग्रवाल की बात करें या फिर अन्य लोग जो होटवार जेल में बंद है, उन लोगों को सुख सुविधा पहुंचाई जा रही थी और ED के खिलाफ जो साजिश रचने की जो योजना है वहाँ पे तैयार हो रही थी। तो तमाम जो गतिविधियाँ हो रही थी, तो जाहिर सी बात है कि ये तमाम गतिविधियाँ बिना जेल प्रशासन के सहयोग के बिना वहाँ पे नहीं हो सकता है। तो यही वजह है कि ED ने ED को जैसे ही इसकी जानकारी मिली और उसके बाद ED ने बीते तीन नवंबर को होटवार जेल में छापेमारी की और उस छापेमारी में कई जो चौंकाने वाले खुलासे जो सामने आए हैं और उसी के आधार पर इन तीनों को जो है समन जारी कर ED दफ्तर बुलाया गया। बारी बारी से सभी ED दफ्तर पहुंच रहे हैं और आज हामिद अख्तर जो होटवार जेल के जेल अधीक्षक है उनसे आज पूछताछ होगी। तो बिंदुवार सवाल होंगे कि आखिर क्या मंशा था, किस उद्देश्य, किस पर्पज से जो है मनी लॉन्ड्रिंग मामले के आरोपियों को जो है सुख सुविधा पहुंचाई जा रही थी और ED के खिलाफ साजिश रचने में सहयोग किया जा रहा था। ये तमाम जो सवाल है वो किए जाएंगे और जिस तरीका से वन बाय वन तीनों लोगों से पूछताछ होगी, उसके बाद तीनों के जवाब का जो है मिलान भी होगा कि क्या कुछ डिफरेंसेस उस बयान में आता है और उसके आधार पर फिर ED की जो कार्रवाई है वो आगे बढ़ेगी। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि होटवार जेल में इस तरह का जो साजिश ED के खिलाफ जो रची जा रही थी, योजना तैयार हो रही थी और जो चौंकाने वाले जो खुलासे हुए हैं कि ED के केस को प्रभावित करने के लिए, ED के गवाह को प्रभावित करने के लिए डराने धमकाने का काम जो है वो वहाँ से किया जा रहा था।
जी
फ़ोन के माध्यम से बाहरी लोगों से संपर्क साधा जा रहा था, नक्सलियों से संपर्क साधा जा रहा था, आपराधिक संगठन के अपराधियों से संगठन साधा जा रहा था। तो कहीं ना कहीं ये एक बहुत बड़ा यो, योजना है वो वहाँ पे तैयार हो रहा था। और आपको याद होगा कि अवैध खनन और जमीन घोटाला मामले में जेल में जो बंद है प्रेम प्रकाश बीते 25 अगस्त 2022 से ही जेल में बंद है। और जिस तरीका से ED की कार्रवाई सबसे पहले खूंटी मनरेगा घोटाला मामले को लेकर शुरू हुई, उसके बाद जमीन घोटाला, अवैध खनन, शराब घोटाला, टेंडर मैनेज कर अवैध तरीका से संपत्ति अर्जित कर संपत्ति अर्जित करने का जो मामला सामने आया था, इन तमाम मामलों को लेकर के ED की जो कार्रवाई हुई है और लगभग कह सकते हैं कि सबसे पहले जिस तरीका से प्रेम प्रकाश की गिरफ्तारी अवैध खनन मामले में हुआ और उसके बाद जमीन घोटाला मामले की जब जांच आगे बढ़ी तो उसमें भी उनकी भूमिका सामने आई। शराब घोटाला मामले की जब जांच हुई तो उसमें भी उनकी भूमिका सामने आई। तो एक के बाद एक कई जो मामले हैं उसमें प्रेम प्रकाश की भूमिका सामने आई और जमीन घोटाला मामले और अवैध खनन मामले में आरोपी भी बनाया गया है, तो वो कहीं ना कहीं फंसता हुआ दिखाई दे रहा है जिस तरीका से ED की कार्रवाई लगातार आगे बढ़ रही है। और इसी को लेकर कह सकते हैं कि वहाँ पे एक योजना तैयार हो रही थी। और सबसे बड़ी बात है कि जेल में जैसा हमने कहा भी कि जेल मैनुअल के तहत वहाँ पे रहना होता है और जो गतिविधियाँ वहाँ पे हो रही थी उस गतिविधियों की जो जानकारी जो है वहाँ जेल में बंद बंदी के द्वारा जो है पत्र लिखकर ED को देने के लिए पत्र भी लिखा गया था, लेकिन वह पत्र को कहीं ना कहीं जो दबा दिया गया। तो आखिर वो पत्र ED तक क्यों नहीं पहुंचने दिया गया, आखिर क्यों दबाया गया? तो ये तमाम सवाल है और उन तमाम सवालों का जवाब जो है ED जो है पूछताछ के क्रम में ले रही है। और आज जिस तरीका से होटवार जेल के अधीक्षक हामिद अख्तर से पूछताछ होगी और जैसा हमने कहा कि तीनों का बयान का जब मिलान होगा उसके बाद देखिएगा कि आगे आने वाले समय में एक बड़ी कार्रवाई जो है ED कर सकती है।
जी।
और इसमें जिस तरीका से होटवार जेल प्रशासन की जो भूमिका सामने आई है उस पर भी कई तरह के सवाल उठ रहे हैं। तो हो सकता है कि आने वाले समय में ये भी ED देखेगी कि आखिर इन लोगों की मंशा क्या था कि जेल में बंद बंदियों को सुविधा या फिर इस तरह की गतिविधियां में जो सहयोग करने का काम जो है इन लोगों के द्वारा किया है। तो तमाम तरह की जो चीज़ें हैं वो एक चीज़ों को लेकर के जिस तरीका से ED की कार्रवाई हुई है, तो आने वाले समय में अब देखना होगा कि क्या पूछताछ तक ही यह जो मामला है सीमित रहता है या फिर इससे आगे भी जो है ED की कार्रवाई आगे बढ़ती है। जी।
बिल्कुल दीपक, आपने बिल्कुल ठीक कहा, जिस तरीके से ED की कार्रवाई आगे बढ़ रही है और अब जेल अधिकारियों तक इसकी जो है वो आंच हमें देखने को मिल रही है। अब ये देखने वाली बात होगी कि क्या ये पूरा मामला सिर्फ एक पूछताछ तक सिमट कर रह जाता है या फिर हमें इसके बाद भी कार्रवाई देखने को मिलती है। तमाम जानकारी के लिए दीपक आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो देखिए, आपको बताएं कि जेल अधिकारियों से ED पूछताछ कर रही है। ED ने तीन जेल अधिकारियों को समन जारी किया था और एक के बाद एक इनसे पूछताछ हो रही है और आज जेल अधीक्षक हामिद अख्तर से पूछताछ होगी और इस पूछताछ के बाद ED उन तमाम जवाबों का मिलान करेगी और आगे की कार्रवाई हमें देखने को मिलेगी।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें bell icon. News 11 Bharat, सच है तो दिखेगा।